Hello friends, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे मराठास और मराठास में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे, rise of the Marathas, then हम डिस्कस करेंगे entry of the Britishers into Maratha politics और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे एंग्लो मराठा वार। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए गाइस, मराठा के फाउंडर कौन थे? शिवाजी। अब देखिए क्वेश्चन आ जाता है कि शिवाजी का बर्थ प्लेस कहाँ पर है। बर्थ हुआ था उनका 1627 में, तो आपने याद रखना है इनका बर्थ प्लेस है hilly fort of Shivneri near about Junnar. और ये कौन सी क्लैन से बिलोंग करते थे? भोसले क्लैन से। इनके फादर का नाम था शाहजी भोसले और इनकी मदर का नाम था जीजाबाई। गाइज यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि शिवाजी ने फर्स्ट टाइम अपने आप को स्टैब्लिश कब किया, तो आपको याद रखना है 1647 में ये फर्स्ट टाइम पुणे के सूबेदार बनते हैं। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि शिवाजी ने फर्स्ट टाइम कौन सा एरिया जीता था, तो ये 1656 में मराठा के चीफ को हराते हैं और कौन सा एरिया कैप्चर करते हैं? जावेली। और मराठा के चीफ कौन थे, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, चंद्रराव मोरे। अब देखिए यहाँ पर 1657 में जो शिवाजी हैं वो अटैक करते हैं मुगल्स पर। अब मुगल्स को लीड कर रहे होते हैं औरंगजेब। देखिए औरंगजेब उस टाइम गवर्नर हैं कहाँ के? अहमदनगर के 1657 में, क्योंकि औरंगजेब रू, रूलर बनते हैं मुगल्स के 1658 में। तो अभी तक ये क्या है, गवर्नर है अहमदनगर के। अब यहाँ पर जो औरंगजेब हैं वो शिवाजी को हरा देते हैं इस बैटल में, लेकिन शिवाजी यहाँ के ट्वेंटी थ्री फोर्ट्स जो मुगल्स के कब्जे में हैं वो जीत जाते हैं और मतलब उनको कैप्चर कर लेते हैं और एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस यहाँ पर देखना, देखने को मिलता है मुगल्स को। अब मुगल्स यहाँ पर शिवाजी को सप्रेस्ड करना चाहते हैं क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हो गया डेक्कन में, यहाँ पर ये मूव नहीं कर सकते जब तक यहाँ पर शिवाजी है। अब नेक्स्ट जो वार होता है मुगल्स की तरफ से, उससे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ। 1657 में ही जो बीजापुर एक जगह है, हालांकि ये भी मुगल्स के ही कब्जे में थी, मुगल्स की तरफ से यहाँ पर लीड कर रहे थे एक पर्सन है, मैं यहाँ पर नीचे लिख देता हूँ उनका नाम आदिल शाह। ये बीजापुर को लीड कर रहे थे, मतलब बीजापुर को संभालते थे मुगल्स की तरफ से। और आदिल शाह ने एक पर्सन को अपॉइंट करा शिवाजी को हराने के लिए, इनका नाम था अफजल खान। अब अफजल खान और शिवाजी के बीच में बैटल होती है 1659 में और शिवाजी अफजल खान को मार देते हैं।
अब यहाँ पर बीजापुर वाला एरिया भी शिवाजी के पास चला गया। तो शिवाजी अपनी पावर को यहाँ पर एक्सपेंड कर रहे हैं और मुगल्स यहाँ पर आ, ये सोच रहे हैं कि ये जो डेक्कन का एरिया या फिर जो साउथ का एरिया है ये कहीं ना कहीं शिवाजी के पास चला जाएगा, मतलब शिवाजी को यहाँ पर सप्रेस्ड करना ही होगा। अब 1660 में जो औरंगजेब है एक पर्सन को अपॉइंट करते हैं जिनका नाम है शाइस्ता खान। शाइस्ता खान, ठीक है, ये स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक हो सकती है तो एक बार आप गूगल कर लेना। अब शाइस्ता खान जो हैं इनको शिवाजी 1663 में पुणे के नियर अबाउट एक फोर्ट होता है वहाँ पर घेर लेते हैं, पूना फोर्ट में घेर लेते हैं। आ, रात के आ, रात का टाइम होता है और जो शाइस्ता खान होता है वो रात के अंधेरे का फ़ायदा उठा के यहाँ से भाग जाता है। मतलब ये वाला एरिया भी शिवाजी हरा देते हैं, शाइस्ता खान को भी हरा देते हैं। अब यहाँ पर औरंगजेब को समझ नहीं आ रहा होता कि करना क्या है, क्योंकि शिवाजी अपनी पावर को एक्सपेंड कर रहे हैं और कहीं ना कहीं यहाँ पर मुगल्स को खतरा है। अब 1664 में जो शिवाजी हैं वो दो एरिए को यहाँ पर लूट लेते हैं या फिर दो एरिए को बहुत अच्छे से कैप्चर कर लेते हैं। एक है सूरत और यहाँ पर लिख लेना अहमदनगर, ये स्पेलिंग यहाँ पर लिखी हुई है अहमदनगर की, ठीक है गाइस। अब 1665 में औरंगजेब अगेन एक पर्सन को अपॉइंट करते हैं, इनका नाम है जयसिंह। अब जयसिंह जो है ये कमांडर ऑफ औरंगजेब हैं और ये यहाँ पर एक एरिया है, सबसे पहले शिवाजी के अगेंस्ट जीतते हैं जो बाहरगढ़ का आई थिंक मैं लिख देता हूँ बाहरगढ़ फोर्ट है, इसको जीत जाते हैं शिवाजी के अगेंस्ट। और शिवाजी को यहाँ पर ये कैप्चर कर लेते हैं, पुरंदर का फोर्ट है बहुत फेमस, और पुरंदर के फोर्ट पर शिवाजी को कैप्चर कर लेते हैं। या फिर आप ऐसे समझिए कि एक सिनेरियो डेवलप हो जाता है कि शिवाजी पुरंदर के फोर्ट में और जयसिंह अपनी आर्मी के अगेंस्ट चारों ओर से इनको घेर लेते हैं। अब शिवाजी को लगता है कि ये बैटल तो मैं नहीं जीत पाऊंगा, तो फाइनली जयसिंह के साथ ट्रीटी साइन होती है शिवाजी की 1665 में। और ये ट्रीटी के दौरान जो शिवाजी हैं वो अपने 35 फोर्ट्स में से 23 फोर्ट्स दे देते हैं मुगल्स को, प्लस यहाँ पर एक ह्यूज अमाउंट देते हैं 10 लाख रुपीस का। अब ये 10 लाख रुपीस उस टाइम बहुत ह्यूज अमाउंट होता था, आज की डेट में तो खैर नहीं है, आजकल तो करोड़ों में ह्यूज अमाउंट चला जाता है, लेकिन ये उस टाइम बहुत ही एक ह्यूज अमाउंट था। अब मुगल्स कहीं ना कहीं शिवाजी को सप्रेस्ड कर देते हैं, लेकिन फिर भी जो औरंगजेब हैं उनको पता था शिवाजी अपने आप को रिगेन करेंगे, मतलब अपनी पावर को अगेन यहाँ पर आ, कहीं ना कहीं रिगेन करेंगे और मुगल्स को हानि पहुंचाएंगे। तो औरंगजेब शिवाजी को इनवाइट करते हैं 1666 में आगरा, और जब ये आगरा जाते हैं तो आगरा में एक जगह है जयपुर मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ जयपुर भवन। और जयपुर भवन में जो औरंगजेब है अरेस्ट कर लेते हैं शिवाजी को, लेकिन मौके का फ़ायदा उठाकर यहाँ पर शिवाजी भाग जाते हैं। अब जब देखिए शिवाजी 1666 में भागते हैं यहाँ से, मतलब निकल जाते हैं, तो इसके बाद शिवाजी 1674 में अपने आप को as a independent Maratha ruler declare कर देते हैं। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अपने आप को इंडिपेंडेंट मराठा रूलर डिक्लेयर करना। क्या इससे पहले वो इंडिपेंडेंट रूलर नहीं थे? देखिए 1665 में जब जय जयसिंह हराते हैं शिवाजी को, तो ये डोमिनियन स्टेटस पे वर्क करते हैं, मतलब ये यहाँ पर वादा करते हैं कि ये मुगल्स के अगेंस्ट नहीं जाएंगे शिवाजी। अब डोमिनियन स्टेटस क्या होता है इसको मैं इजी लैंग्वेज में समझाता हूँ। जैसे ब्रिटिशर्स ने हमें भी ऑफर किया था जब आज़ादी के दिनों की बात है, मैं आपको आगे समझाऊंगा मॉडर्न history में। या फिर आप अभी के लिए समझिए कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड अभी भी डोमिनियन स्टेटस पे है ब्रिटिशर्स के, है ना। और इंटरनली वो फ्री है, लेकिन एक्सटर्नली रूल कौन करता है? ब्रिटिशर्स करते हैं, ऐसे समझ लीजिए। अब यहाँ पर 1674 में शिवाजी अपने आप को डिक्लेयर कर देते हैं कि I am a independent Maratha ruler, और ये अपने आप को एक टाइटल देते हैं, और टाइटल है छत्रपति शिवाजी, या फिर आपने याद रखना है हिंदू हिंदू बादशाह। अच्छा, एक समटाइम्स क्वेश्चन पूछा जाता है कि 1674 में इनका कोरोनेशन कौन करता है, मतलब राज्याभिषेक कौन करता है उस टाइम? गंगा भट्ट। और ये अपना राज्याभिषेक कहाँ करते हैं? रायगढ़। रायगढ़ की, रायगढ़ को अपनी ये कैपिटल अनाउंस कर देते हैं उसी टाइम ही। अब देखिए 1674 में हमने ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ा। अब समटाइम्स क्वेश्चन आता है कि मराठी लैंग्वेज है उनको कौन लेकर आए थे, तो शिवाजी लेकर आए थे। अब मराठी लैंग्वेज जो है उसकी ग्रामर किसने लिखी थी, आपने याद रखना है एक नाम, रघुनाथ पंडित हनुमंते। और शिवाजी ने 1678 में मुंबई के नियर अबाउट नई नवी मुंबई को बेसिकली बसाया। और 1680 में शिवाजी एक मिशन को निकले, और ये मिशन था कर्नाटका मिशन, या फिर आप इसको कह सकते हो बीजापुर मिशन। यहाँ पर इनकी डेथ हो जाती है। अच्छा, एक मैं फैक्ट आपको बताना भूल गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। शिवाजी के जो ग्रैंडफादर थे इनका नाम आपने याद रखना है कोंडेवा। इनका बहुत बड़ा योगदान होता है शिवाजी की लाइफ में। जो शिवाजी की जो प्राइमरी एजुकेशन होती है वो बेसिकली कोंडेवा ही प्रोवाइड करवाते हैं, इनके ग्रैंडफादर हैं। अच्छा, इनके गुरुजी का नाम भी आपने याद रखना है, रामदास जी।
ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। और वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं इनकी वाइफ का नाम भी आपको बता देता हूँ, साई बाई, और इनकी शादी हुई थी 1641 में। अब देखिए शिवाजी के दो बेटे होते हैं और दोनों ही बेटे अलग-अलग मदर के होते हैं, तो मतलब हाफ ब्रदर आप कह सकते हो। अभी हम डिस्कस करेंगे। अभी हम देख लेते हैं अष्ट प्रधान जो शिवाजी के द्वारा लाया गया था। जैसे आज की डेट में आप लोग देखते हो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, और उनका एक कैबिनेट मिनिस्टर है, जैसे फाइनेंस मिनिस्टर है हमारे निर्मला सीतारमन जी, और होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी। ऐसी ठीक बिल्कुल सेम ऐसी अष्ट प्रधान था। शिवाजी ने अपनी पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। तो देखिए पेशवा कौन थे यहाँ पर, प्रधानमंत्री, है ना, पेशवा की पोस्ट, या इनको मुखिया या प्रधान कहा जाता था। एक अमत्या की पोस्ट थी, या इसको मजूमदार भी कहा जाता था, ये थे रेवेन्यू मिनिस्टर। देन सुमंता, ये बहुत बार पूछा जाता है सुमंता, इसको याद रखना, या इसको दाबिर भी कहा जाता है, फॉरेन मिनिस्टर। देन एक सराई नौबत था, सराई नौबत या फिर सेनापति, कमांडर एंड चीफ। उसके बाद वाक्य नविस या फिर मंत्री, इसको कहा जाता है इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। और उसके बाद शुरू नविस या फिर सचिव, लेटर मिनिस्टर। देन पंडित राव, ये तो बहुत इजी है कि रीजनल वर्क्स जो होते हैं उसके लिए जो मिनिस्ट्री बनाई जाती है पंडित राव। और देन न्यायाधीश, ये भी बहुत इजी है, लॉ मिनिस्टर। तो ये आपने अष्ट प्रधान याद रखना है। अच्छा, शिवाजी के द्वारा दो टैक्स लगाए जाते थे, एक था चौथ टैक्स, ये आपको देना पड़ता था ईयरली जितनी भी आपकी इनकम हुई है उसका वन फोर्थ, ये चौथ आपको इजी है, ये वन फोर्थ ही इसका कंसिडर किया जाता है। उसके बाद एक था सरदेशमुखी। अब जो सरदेशमुखी टैक्स था ये लैंड पे लगता था वन अपॉन टेन। तो ये दोनों टैक्स आपने याद रखने हैं, ये शिवाजी के द्वारा लगाए गए थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब शिवाजी के बाद इनके एल्डर सन रूल करते हैं जिनका नाम है संभाजी। देखिए गाइस, संभाजी भी एक स्ट्रॉन्गेस्ट रूलर थे, और संभाजी के टाइम में हुआ क्या, औरंगजेब का एक रिवोल्ट चल रहा था उसी के बेटे के साथ, और उनके बेटे का नाम था अकबर। अब आप कहोगे कि सर अकबर तो पहले हुमायूं के बेटे हुआ करते थे, नहीं, ये एक औरंगजेब के बेटे थे, इनको आप अकबर वन कंसिडर कर सकते हो। अब देखिए इस रिवोल्ट में हुआ क्या कि जो अकबर थे वो शेल्टर ले लेते हैं संभाजी के यहाँ, और इसी वजह से जो औरंगजेब है वो पहले अकबर को मार देता है, और कुछ मुगल्स के नोबल्स होते हैं वो संभाजी को भी मार देते हैं। अब संभाजी को मारने के बाद संभाजी के जो बेटे होते हैं शाहू, एंड इनकी जो वाइफ होती है येसुबाई, येसुबाई एंड शाहू को औरंगजेब कैप्चर कर लेते हैं और अपने पास बंदी बनाकर ले जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ये आगे मैं आपको बताऊंगा फैक्ट इसका। अब जब संभाजी यहाँ पर हार जाते हैं और इसके बाद इनके जो यंगर ब्रदर होते हैं राजा राम, शिवाजी के जो छोटे बेटे होते हैं राजा राम, ये रूल करते हैं 1689 टू 1700 तक। अब देखिए जो राजा राम होते हैं उनको भी डर होता है कहीं मुझे मुगल्स मार ना दे, मतलब औरंगजेब मार ना दे, तो ये एक जगह पर जाकर छुप जाते हैं। वो जगह का नाम आपने याद रखना है जिंजी। और 1698 तक ये यहाँ पर छुपे रहते हैं। अब इनका इनकी डेथ कहाँ होती है? सतारा में। सतारा एक जगह है, बहुत ही फेमस जगह है सतारा। अभी मैं आपको आगे मॉडर्न history में बताऊंगा सतारा, जब subsidiary lines doctrine of lapse करवाऊंगा तो आपको ये ये इस एरिया का जिक्र होगा। 1700 में इनकी डेथ हो जाती है। जब राजा राम की डेथ होती है तो इनके बेटे शिवाजी सेकंड सिर्फ चार साल के होते हैं। अब इनकी एज चार साल होने की वजह से जो शिवाजी सेकंड, यहाँ पर फोर्थ लिख दिया मैंने गलती से, शिवाजी सेकंड और इनकी जो वाइफ होती है राजा राम की, तारा भाई, ये नेक्स्ट रूलर बनते हैं मराठा के। अब देखिए तारा भाई जो हैं ये रूल करते हैं यहाँ पर। अब ऐसा नहीं है कि तारा भाई वीक रूलर थे, नहीं, इन्होंने मुगल्स के कुछ एरियाज पर इन्वेड भी किया था, जैसे कि है बेरार एरिया, एक था बड़ौदा एरिया, ये पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, बेरार, बड़ौदा एंड एक था औरंगाबाद। अब यहाँ पर एक 1707 में मैंने आपको मुगल्स में बताया था कि औरंगजेब की डेथ के बाद जो नेक्स्ट रूलर बनते हैं मुगल डायनेस्टी के, बहादुर शाह वन, जिनको शाह बेखबर कहा जाता है। मेरी मुगल की वीडियो में आप लोग देख लेना, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। डिक्लाइन ऑफ मुगल अलग से है, मुगल डायनेस्टी अलग से है, तो वहाँ पर मैंने अच्छे अच्छे फैक्ट्स आपको बताए हैं जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अब 1707 में जब औरंगजेब की डेथ होती है और शाह बेखबर या फिर बहादुर शाह वन यहाँ पर रूल करते हैं, तो ये मराठा के साथ एक पीस एग्रीमेंट लेकर चलते हैं, या फिर आप ऐसे कहिए कहिए कि जो औरंगजेब की ऑर्थोडॉक्स पर्सनैलिटी थी उसको कम्प्लीटली चेंज कर देते हैं या चैलेंज करते हैं बहादुर शाह वन। ये फ्रेंडशिप रिलेशन बिल्टअप करते हैं सिख्स के साथ, राजपूतों के साथ, मराठास के साथ, और ये शाहू को रिलीज कर देते हैं। शाहू किसके बेटे थे? मैंने अभी आपको बताया था, संभाजी के, ठीक है, जिनको कैप्चर कर लेते हैं औरंगजेब, शाहू एंड इनकी मदर को येसुबाई को, तो ये रिलीज कर देते हैं शाहू को। अब देखिए जब शाहू को रिलीज करा जाता है तो शाहू यहाँ पर वार ऑफ सक्सेशन लड़ते हैं, किसके साथ? ताराबाई के साथ। अब ताराबाई जो थी वो इनकी आंट थी, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब इनके बीच में जो बैटल है वो वो भी कई बार पूछ ली जाती है। तो 1707 में ये बैटल हुई शाहू एंड ताराबाई की, इसमें शाहू की हेल्प करते हैं बालाजी विश्वनाथ, ठीक है जी। अब 1707 में जो बैटल हुई, इस बैटल का नाम है खेड़।
अब 1707 में खेड़ हुई और 1708 में जो बालाजी विश्वनाथ हैं और शाहू हैं वो सतारा को कैप्चर कर लेते हैं। अब जब सतारा को कैप्चर करते हैं तो शाहू तो सतारा से रूल करते हैं, लेकिन जो ताराबाई हैं ये रूल करती हैं कहाँ से? कोल्हापुर से। अब कोल्हापुर से ताराबाई रूल कर रही हैं, सतारा से रूल कर रहे हैं शाहू। अब इन दोनों के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है वो 1731 तक चलता रहता है, याद रखना 1731 तक। और 1731 तक ये जो कन्फ्लिक्ट है ये चलता रहता है। इसके बाद एक ट्रीटी होती है शाहू और ताराबाई के बीच में, ये ट्रीटी इंपॉर्टेंट है, ट्रीटी ऑफ वरना। ये तो बहुत ईजी है याद रखना, आ, हमारे साथ ट्रीटी कर लो नहीं तो वरना हम आपको हरा देंगे, है ना। ऐसे आप याद कर सकते हो। वैसे कभी मैं ट्रिक बेस पे जाता नहीं हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ट्रिक बेस में हम लोगों को बहुत ज़्यादा याद करना पड़ता है और ट्रिक्स याद नहीं रहती पेपर में। चलिए उसके बाद यहाँ पर पेशवा इरा स्टार्ट होता है। देखिए जो शाहू की हेल्प करते हैं, मैंने अभी आपको बताया बालाजी विश्वनाथ, इनको फर्स्ट पेशवा अपॉइंट किया जाता है, ठीक है जी। तो पेशवा है पेशवा बाल, बालाजी विश्वनाथ। अब देखिए यहाँ से बालाजी विश्वनाथ से क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं। इनको अपॉइंट किया था शाहू ने and he was a first Peshwa. अब बालाजी विश्वनाथ ने सेवनटीन थर्टीन टू सेवनटीन नाइनटीन में आपको बता देता हूँ, दिल्ली में रूल कर रहे थे फारूक सिहार, ठीक है। यहाँ पर देखिए आर्मी ऑफ मराठा मार्च करती है दिल्ली में और यहाँ पर सैयद ब्रदर्स को हरा देती है। पहले जो बालाजी विश्वनाथ हेल्प करते हैं सैयद ब्रदर्स की और किंग बनाते हैं फारूक सिहार को। बाद में चलकर फारूक सिहार को जब सैयद ब्रदर्स के द्वारा यहाँ पर मार दिया जाता है और उसके बाद ये सैयद ब्रदर्स को डिफीट करते हैं, मतलब एक मार्च निकालते हैं और अपने आप को यहाँ पर एस्टेब्लिश करते हैं। मतलब दिल्ली अब किसके अंडर आ गई थी? MARATHAS के अंडर। अब आप ये समझ लीजिए कि दिल्ली में जो मुगल्स रूल कर रहे हैं वो एज अ पपेट है और किसके पपेट हैं? MARATHAS के। चलिए नेक्स्ट पेशवा बनते हैं बाजीराव फर्स्ट। बाजीराव फर्स्ट का जो टेन्योर है 1720 टू 1740 और ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पेशवा थे। अब मैं ये बात क्यों बोल रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। इन्होंने 40 बैटल्स जीती और एक बैटल बहुत ही फेमस है, आपने याद रखनी है। 1729 में ये बैटल हुई थी और ये बैटल हुई थी हैदराबाद के निजाम, निजाम उल मुल्क के साथ, और इस बैटल का नाम बैटल ऑफ पालखेरा। बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटल है, इसको आपने याद रखना है। 1729 में बाजीराव फर्स्ट ने किसको हराया था? निजाम उल मुल्क को बैटल ऑफ पालखेरा में। 40 बैटल्स ये जीते थे लगातार। उसके बाद जो बाजीराव थे वो चाहते थे कि दोबारा से इंडिया में हिंदू पथ पातशाही आए। मतलब आप 1191 से देखें और लगभग 1720 या इनके टेन्योर तक लगा लीजिए 1740 तक, यहाँ पर एक तरह से मुगल्स रूल कर रहे थे या फिर मुस्लिम्स रूल कर रहे थे। तो ये चाहते थे कि हिंदू पातशाही आए और इन्होंने मराठास को दिल्ली दिल्ली तक कम्प्लीटली ले आए थे। जैसे आप यहाँ देखिए कि मराठा फ्लैग यहाँ पर दिल्ली पर आ चुका है और मुगल्स इनके पपेट्स हैं। तो बाजीराव फर्स्ट का यहाँ पर बहुत बड़ा योगदान है मराठास को एक्सपेंड करने में। उसके बाद नेक्स्ट पेशवा देखते हैं, बालाजी बाजीराव। अब ये स्ट्रॉन्गेस्ट रूलर तो थे, ये मतलब ऐसे समझ लीजिए लास्ट स्ट्रॉन्गेस्ट रूलर थे। अब इनके टाइम क्या हुआ, 1761 में यहाँ पर अटैक होता है और ये अटैक था अहमद शाह अब्दाली का। अब MARATHAS एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस करते हैं दिल्ली को बचाने के लिए पानीपत के नियर अबाउट, और इसको पानीपत का थर्ड बैटल कहा जाता है 1761 में जो हुआ था, अहमद शाह अब्दाली वर्सेस MARATHAS। और MARATHAS की तरफ से लीड कर रहे थे सदाशिव राव। ये नेम आपने याद रखना है। अब देखिए इस वार से पहले जब बाजीराव बालाजी बाजीराव के समय में ये वार हुआ, इस वार से पहले हुआ क्या था ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए एक पर्सन थे जिनका नाम था रघुनाथ राव। अब रघुनाथ राव इंडिया का जो आपका नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया है उसको लगभग जीत चुके थे, और ये आपका जो आज का लाहौर है जो आज की डेट में पाकिस्तान के पास है, वहाँ तक बेसिकली MARATHAS पहुँच गए थे। अब MARATHAS ने एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दी। जो अहमद शाह अब्दाली था बेसिकली एक लुटेरा था जो दिल्ली में लूटपाट करने के इरादे से आता था। अब यहाँ पर 1761 में जब ये वार होती है तो MARATHAS को भी नहीं पता होता कि अहमद शाह अब्दाली इनको हरा देगा, और यहाँ से ही आप लगा के चलिए कि MARATHAS का डिक्लाइन स्टार्ट हो गया था। ये थर्ड बैटल का देखिए यहाँ पर जिक्र है, और फोर्टीन्थ जनवरी 1761 में ये बैटल हुई थी। हालांकि डेट इंपॉर्टेंट नहीं होती, बट आपने याद रखना है थर्ड बैटल किस किस के बीच में हुई, अहमद शाह अब्दाली वर्सेस MARATHAS, और MARATHAS को लीड कर रहे थे सदाशिव राव या सदाशिव राव भाव। चलिए <clears throat> नेक्स्ट पेशवा आए, पेशवा माधव राव। अब जो पेशवा माधव राव थे इनके टाइम में हुआ क्या, पहली बात तो यहाँ पर MARATHAS जो थे वो पेशवा के अंडर थे। मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। अब पे, पेशवा के अंडर बहुत पेशवा के अंडर बहुत सारे चीफ होते थे, जैसे मान लो कि सिंधिया हैं, यहाँ पर मोरे हैं, भोंसले हैं। जो MARATHAS के चीफ हैं ये अलग अलग बेसिकली डिवाइड हो गए थे। अब पेशवा माधव राव का सबसे इम्पोर्टेंट एक यहाँ पर रोल रहा कि इन्होंने सभी के सभी चीफ्स को एक तरह से इकट्ठे करने की कोशिश करी। देखो, he sent general such as Bhonsle, Scindia, Holkar to the north, और इन्होंने नॉर्थ को दोबारा से रीस्टेब्लिश करने की शुरुआत करी। पहले तो इन सबको इकट्ठा किया, वैसे तो पेशवा के अंडर ही चलते थे ये सारे के सारे, बट फिर भी इनको यहाँ पर भेजा गया कि आप MARATHAS को रीस्टेब्लिश कीजिए। लेकिन MARATHAS को अब रीस्टेब्लिश करना बहुत मुश्किल हो गया था। उसका रीज़न क्या था कि इस ड्यूरेशन में सेवनटीन सेवेंटी की ड्यूरेशन में आपको मैंने बताया था अपनी सेकंड वीडियो में कि जो ब्रिटिशर्स थे वो अपने आप को बंगाल में इस्टेब्लिश कर चुके थे। उसके बाद सेवनटीन सेवेंटी से लेकर सेवनटीन नाइन्टी नाइन के भी इन बिटवीन ये मैसूर में भी अपने आप को यहाँ पर इस्टेब्लिश कर चुके थे। अब MARATHAS के पास जो पावर थी वो एक तरह से डिवाइडेड हो चुकी थी, मतलब चीफ्स के बीच में डिवाइडेड हो चुकी थी। अब माधव राव की जब डेथ होती है इसके बाद तो MARATHAS एक तरह से आप लगा लीजिए कि बिखर ही गए थे। जब नेक्स्ट पेशवा आते हैं नारायण राव 1772 टू 1773, ये बहुत ही कम समय तक रहे, एक साल आप देख लीजिए, ये फिफ्थ पेशवा थे। और <clears throat> जिन जो इनकी विडो थी गंगा बाई, उन्होंने एक बेटे को जन्म दिया जो बेसिकली लीगल हायर था थ्रोन का, और इनका नाम था सवाई माधवराव। ये बनेंगे पेशवा, देखिए नेक्स्ट पेशवा बनेंगे सवाई माधवराव 1773 टू 1795। और जो लास्ट पेशवा थे उनका नाम था बाजीराव सेकंड, और इनका टेन्योर आपने याद रखना है 1795 टू 1818 तक इनका टेन्योर था। अब देखिए मैं एंग्लो मराठा वार डिस्कस डिस्कस करवाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो बाजीराव सेकंड थे इनको एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दी थी यशवंत राव होलकर ने। हालांकि ये एंग्लो मराठा वार टू में आएगा, बट फिर मैं आपको बता देता हूँ, समटाइम्स क्वेश्चन आ जाता है कि बाजीराव सेकंड को कौन हराना चाहते थे, या इनके बीच में एक बैटल हुई थी यशवंत राव होलकर, और ये बैटल हुई थी 1799 में। यहाँ पर जो पेशवा होते हैं ये हार जाते हैं, लेकिन यशवंत राव होलकर जो हैं ये अपने आप को स्टैब्लिश नहीं कर पाते, क्योंकि सभी के सभी चीफ्स यहाँ पर एक दूसरे के साथ, एक दूसरे को मतलब यहाँ पर As as such friendship relationship नहीं रख पाते। इस वजह से जो पेशवा हैं वो बनना चाहते थे यशवंत राव होलकर, लेकिन कुछ जो चीफ्स थे वो वो चाहते थे कि बाजीराव सेकंड ही पेशवा रहे। और ये ये उस ड्यूरेशन में हो रहा था जब एंग्लो मराठा वार चल रहे थे। मैं आपको एंग्लो मराठा वार बताता हूँ। देखिए फर्स्ट जो वार हुआ इसको पहले आप अच्छे से समझिएगा, फिर मैं इसको शॉर्टकट में समझाऊंगा, आपको अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी। रघुनाथ राव जो थे माधव राव फर्स्ट के ब्रदर, वो चाहते थे कि ब्रिटिशर्स की तरफ से उनको पेशवा एक तरह से डिक्लेयर करा जाए। और रघुनाथ राव और ब्रिटिशर्स के बीच में एक ट्रीटी साइन हुई, सूरत की ट्रीटी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ट्रीटी ऑफ सूरत। इसमें रघुनाथ राव ने तीन चार एरिया दे दिए थे ब्रिटिशर्स को। देखिए ये एरिया है, एक था थाने, वासाही और एक था शस्ती। इसके बदले रघुनाथ राव चाहते थे कि ब्रिटिशर्स इनको पेशवा डिक्लेयर करें, बट यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स थे वो गेम खेल रहे थे। अब ब्रिटिशर्स ऐसे पर्सन को पेशवा कभी भी डिक्लेयर नहीं करेंगे जो उनको आने वाले टाइम में एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दे। और ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर बारबाई को बारबाई के साथ एक मतलब ट्रीटी करी और इस ट्रीटी में बेसिकली ब्रिटिशर्स चाहते थे कि जो रघुनाथ राव हैं उनको ये पेंशन पे एक तरह से पेंशन पे मतलब पेंशन डिक्लेयर करें इनकी, एज ए पेंशनर मतलब इनको अपॉइंट करें या पेंशन इनकी लगा दें, मतलब इनको ये पेशवा नहीं बनाना चाहते थे। अब रघुनाथ राव और ब्रिटिशर्स के बीच में वार होता है और ये वार बहुत फेमस है, बैटल ऑफ वाडगांव। और या फिर आप ऐसे समझिए कि जो फर्स्ट एंग्लो मराठा वार था इसका कोई भी ऐसा कंक्लूजन नहीं निकला। जब ये वार ख़त्म हुआ तो जो पी प्री वार स्टेटस है ब्रिटिशर्स का और जो MARATHAS का वो सेम वैसे का वैसे ही रहा। अब इसको मैं शॉर्टकट में समझाता हूँ, ध्यान से समझिएगा। सेवनटीन सेवनटीन सेवेंटी फाइव में ये वार स्टार्ट होता है और 82 तक चलता है। और इसका रीज़न क्या है वार का? ट्रीटी ऑफ सूरत, जैसे मैंने अभी आपको बताया, ट्रीटी ऑफ सूरत के बाद ये वार स्टार्ट हुआ। उसके बाद जब ये वार ख़त्म हुआ तो कौन सी ट्रीटी हुई थी? ट्रीटी ऑफ सलबाई। और ये ट्रीटी कब हुई थी? 1782 में। देखिए जब वार ख़त्म होता है ना तभी लास्ट की ट्रीटी होती है, ये ये याद रखना। उसके बाद इस टाइम यहाँ पर गवर्नर जनरल कौन थे? वेरेन हेस्टिंग। अब नेक्स्ट वार होता है एंग्लो मराठा वार सेकंड।
और इसका मैं आपको बता देता हूँ। देखिए एंग्लो मराठा वार होता है पेशवा बाजीराव सेकंड और ब्रिटिशर्स के बीच में। अब यहाँ पर ब्रिटिशर्स इतने पावरफुल हो जाते हैं कि वो पेशवा बाजीराव को हरा देते हैं और दिल्ली को जीत लेते हैं। अब यहाँ पर दिल्ली ही जीत ली तो MARATHAS तो बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाते हैं। अब यहाँ पर MARATHAS के साथ ये बैटल हारने के बाद एक ट्रीटी होती है, वो ट्रीटी याद रखना, ट्रीटी ऑफ राजपूत घाट, और ये कब होती है? 1805 में। अच्छा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए एंग्लो मराठा वार सेकंड कब स्टार्ट हुआ था, ये कौन सी ट्रीटी के बाद स्टार्ट हुआ था, तो ये ट्रीटी भी आपने याद रखनी है, ट्रीटी ऑफ बासिन 1802। और ये ट्रीटी किस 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 के बीच में हुई थी? बाजीराव सेकंड और ब्रिटिशर्स के बीच में। ये इस ट्रीटी के बाद स्टार्ट हुआ था वार और इस ट्रीटी के बाद ख़त्म हुआ था। तो सेकंड मरा-, एंग्लो मराठा वार आपने याद रखना है। उसके बाद जो लास्ट वार हुआ, अच्छा ये यहाँ पर एक, एक नाम याद रखना, जॉर्ज बार्लो, ये ब्रिटिशर्स की तरफ से लीड कर रहे थे, ये नाम भी पूछ लिया जाता है। उसके बाद जो एंग्लो मराठा वार थर्ड है, ये अल्टीमेटली यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने कंप्लीटली MARATHAS को सप्रेस्ड कर दिया। देखिए अब ध्यान से समझिएगा, एक पेशवा पोस्ट होती थी, पेशवा के अंडर सभी के सभी चीफ होते हैं, है ना। जैसे आप लगा के चलिए कि इंडिया है, इंडिया में हमारे पेशवा हैं प्रधानमंत्री मोदी जी, और इनके अंडर सभी के सभी स्टेट चलते हैं। और मान लो कि भाई ये पोस्ट ही ख़त्म हो जाए, ऐसे ही यहाँ पर हुआ कि जो पेशवा है उसकी पोस्ट को ब्रिटिशर्स ने ख़त्म कर दिया। मतलब अगर पेशवा रहेंगे तो ये जितने भी चीफ्स हैं इनको ये यूनाइट कर सकते हैं। अब चाहे इन चीफ्स की आपस में बने ना बने वो मैटर नहीं करता, लेकिन इनको पेशवा का डिसीजन मानना ही होगा। तो ब्रिटिशर्स ने जो पेशवा थे बाजीराव सेकंड, इनको एक्साइल्ड कर दिया कहाँ पर? कानपुर के पास एक जगह है बिठूर, मतलब जो महाराष्ट्र का एरिया जहाँ पर MARATHAS रूल करते थे, वहाँ से ठीक दूर का, कानपुर में एक जगह जाकर इनको एक्साइल्ड कर दिया और पेशवा की पोस्ट ही ख़त्म कर दी, और ये चीफ कुछ कर ही नहीं पाए उस टाइम, ठीक है जी। और इस वार का मेनली रीज़न क्या था कि जो ब्रिटिशर्स हैं इनकी स्ट्रॉन्ग पॉलिसीज अगेंस्ट जो ये चीफ्स थे और जो पेशवा थे, तो इसी वजह से ये वार स्टार्ट हुआ। और जब ये वार ख़त्म हुआ तो कौन सी ट्रीटी साइन हुई थी, तो आपने याद रखना है treaty of Mandsaur, treaty of Mandsaur, और ये 1818 में साइन हुई थी। इसके बाद जो पेशवा की पोस्ट को हटा दिया गया था, जैसे कि मैंने भी आपको बताया। और इस टाइम ब्रिटिशर्स की तरफ से लीड कौन कर रहे थे? लॉर्ड हेस्टिंग।
तो गाइज ये हमारा मॉडर्न history से फिफ्थ चैप्टर था और मैंने अभी तक जो फोर सेशन लिए हैं या फोर चैप्टर आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं, मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट था हमारा एडवेंट ऑफ यूरोपियंस। वहाँ पर मैंने आपको बताया था जितनी भी कंपनियाँ हमारे भारत में आई, जैसे पुर्तगीज आई, ब्रिटिशर्स, फ्रांसीसी, और उसी फर्स्ट सेशन में मैंने आपको बताया था ब्रिटिशर्स वर्सेस फ्रांसीसी, कर्नाटकी वार्स बेसिकली। सेकेंड जो सेशन था उसमें मैंने आपको अच्छे से बताया था कि ब्रिटिशर्स ने अपने आप को स्टैब्लिश करना स्टार्ट कर दिया था बंगाल में, एंड साथ साथ मैंने आपको मैसूर वार्स भी डिस्कस करवाए थे, टीपू सुल्तान, हैदर अली वाले। एंड थर्ड सेशन में मैंने आपको मुगल्स डिस्कस करवाया था। अब मुगल्स डिस्कस करने का मेनली रीज़न यही था कि जो जितना भी हमारा मॉडर्न है उसमें मुगल आता ही आता है। और फोर्थ वीडियो में हमने मॉडर्न से ही डिस्कस किया था डिक्लाइन ऑफ मुगल्स, और आज हमने डिस्कस करा है MARATHAS। नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करेंगे एंग्लो सिख वार्स। तो आप अगर यहाँ पर देखिए कि कंप्लीट इंडिया को ब्रिटिशर्स जीत चुके थे। पहले इन्होंने बंगाल जीता, देन इन्होंने मैसूर वाला एरिया जीता, फिर जो मराठा वाला एरिया था और MARATHAS ही लीड कर रहे थे यहाँ पर दिल्ली पर, क्योंकि दिल्ली के जो राजा थे वो तो पपेट थे। और फिर ये वाला एरिया बच जाता है, और यहाँ पर कौन रूल कर रहा था? अ, महाराजा रणजीत सिंह जी, लॉयन ऑफ पंजाब। तो ये बेसिकली ये एरिया कब जीता ये मैं आपको नेक्स्ट सेशन में करवाऊंगा। इसके बाद ब्रिटिशर्स का कंप्लीट, अ, एक मतलब ऐसे समझेंगे कि कंप्लीट इंडिया पर कब्जा हो गया था। फिर हम ब्रिटिशर्स का जो पॉलिसीज़ थी, अ, रूलिंग पॉलिसीज़, उसको समझेंगे। साथ साथ यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद जो रूल क्राउन, अ, क्राउन मतलब क्राउन पर शिफ्ट हुआ था, मतलब ब्रिटिश की जो गवर्नमेंट में शिफ्ट हुआ था, उसके बारे में मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। तो मॉडर्न history बहुत इंपॉर्टेंट है आपके, आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको पढ़ते रहिए और जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में उसको अटेम्प्ट करें। अगर आपका कोई डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। और इस <clears throat> सेशन की पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। Thank you so much.